Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ केक की रेसिपी शेयर करूंगी। अगर आपने कभी भी केक नहीं बनाया है, अगर पहली बार बना रहे हैं तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें। आप पहली बार में ही एकदम परफेक्ट केक बनाकर तैयार कर लेंगे। इसे मैंने सिर्फ मैदे और चीनी से बनाया है, एकदम simple तरीके से, और स्वाद ऐसा कि आप इसका टेस्ट भूल नहीं पाएंगे। बहुत ही कम मेहनत में और बहुत ही कम सामान से यह केक बनकर तैयार हो जाते हैं और स्वाद में इसका कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, केक बनाने के लिए मैंने यहाँ पे मेजरिंग कप से 1 कप maida लिए हैं। माप करने के लिए कोई भी कटोरी या बर्तन आप ले सकते हैं। तो इसके साथ लेंगे Sugar Powder. शुगर को मैंने पहले चला लिया था मिक्सी के जार में और उसे फाइन पाउडर बना करके लेंगे। तो जितना मैंने maida लिया है उसी के बराबर यहाँ पे चीनी लेंगे, लेकिन मैं थोड़ा सा कम ली हूँ। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। यह केक को मैंने बहुत ही simple तरीके से बनाया है, बहुत ही आसानी से यह केक बनकर तैयार हो जाते हैं। तो अगर आप भी केक बनाना चाहते हैं और आपसे नहीं बन पाते हैं तो एक बार मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिए। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसे छान लेंगे। आप पहले ही इसे छान सकते थे, जब मेजर कर रहे थे उसी टाइम मैं इसे मिक्स करने के बाद छानी हूँ। और छानना इसमें बहुत ही ज़रूरी है, जिससे इसमें एयर घुसेंगे और बहुत ही यह फ्लफी बनेंगे केक। तो वापस से उसी बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे मैदे और Sugar Powder को और अब इसका बैटर बनाएंगे। तो बैटर बनाने के लिए मैंने यहाँ पे रूम टेम्परेचर पर दूध लिए हैं। दूध को मैंने पहले उबाल लिया है, उसे रूम टेम्परेचर पर कर ले। अब दूध को इसमें ऐड करेंगे। एक बार में ज़्यादा दूध ना ऐड करें, थोड़ा-थोड़ा डालें और इसे मिक्स करके चेक करते जाएं। बैटर बनने के बाद बैटर का रिबन फॉर्म होना चाहिए। और फ्रेंड्स, दूध के जगह पे आप पानी भी ले सकते हैं, लेकिन दूध से थोड़ा सा अच्छा टेस्ट आता है, इसीलिए मैंने दूध डाला है। तो यहाँ पे बैटर अच्छे से मिक्स हो गए हैं, इसमें कोई भी लम्स वगैरह नहीं हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ, 1 कप मैंने maida लिया था और 1 कप Sugar Powder और 1 कप दूध में 3 से 4 चम्मच दूध बच गए हैं, लेकिन यह भी बाद में इस्तेमाल हो जाएंगे। तो मेरे पास यहाँ पे थोड़े से Tutti frutti हैं, तो मैं इसे ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं और इसे बैटर में मिला देंगे। और अब यहाँ पे डालेंगे बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर। अगर वो दोनों नहीं हैं तो आप Eno का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे Eno डाला है, तो यहाँ पे पूरे Eno डाल देंगे। अगर स्पून से डाल रहे हैं तो एक बड़ा चम्मच इसमें Eno डालेंगे और Eno को डायरेक्ट बैटर में नहीं मिक्स करेंगे, इसके ऊपर थोड़ा सा दूध डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे ही अच्छे से मिक्स हो जाएंगे तुरंत इसे बेक करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने बैटर को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं आपको इसका कंसिस्टेंसी दिखाती हूँ, तो आपको देखकर समझ में आ रहे होंगे। इसी तरह की कंसिस्टेंसी रखिए। और मैंने पहले से ही घी से ग्रीस कर लिया है केक टिन को। आप घी की जगह पे ऑयल भी लगा सकते हैं। अब इसमें बैटर को डाल देंगे और इसे थोड़ा सा डैब डैब कर देंगे, इससे ये अच्छे से सेट हो जाएंगे। तो ये हमारा केक का बैटर रेडी है बेक होने के लिए। तो गैस पे मैंने एक तवा प्री हीट किया है। अब इसके ऊपर एक स्टैंड रख देंगे। स्टैंड के जगह पे आप कटोरी भी रख सकते हैं। डायरेक्ट केक टिन को तवे पे नहीं रखेंगे, नहीं तो केक खराब बन जाएंगे। अब इसे एक भगोने से या कोई भी बर्तन से इस तरह कवर करें कि केक टिन बहुत ही अच्छे से कवर हो जाए, उसमें कोई भी एयर वगैरह ना जाए। और यहाँ पे गैस का फ्लेम मीडियम टू लो कर देंगे और इसे मैंने 5 से 7 मिनट बाद हटाया है। तो थोड़े से Tutti frutti से मैं इसे गार्निशिंग कर रही हूँ।
आप चाहें तो इसके जगह पर कोई भी ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं या स्किप भी कर सकते हैं। अगर गार्निशिंग आप स्टार्टिंग में करेंगे तो वह केक के अंदर चले जाते हैं और 30 मिनट बाद इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे पकाएंगे। इसके बाद यहाँ पे मैं आपको नाइफ से चेक करके दिखाती हूँ। देखिए नाइफ सूखा निकल रहा है, इसका मतलब केक बहुत ही अच्छे से बेक हुए हैं। तो अब इसे बहुत ही सावधानी से निकालेंगे क्योंकि यह बहुत ही गर्म है। तो इसे पाँच से सात मिनट के लिए ठंडा होने दें। जैसे ही अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो इसे नाइफ की मदद से इस तरह निकाल लेंगे। केक अगर अच्छे से बेक हुए रहेंगे तो यह बहुत ही आसानी से निकल जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, इस तरह पलट दें और थोड़ा सा डैप डैप कर दें हाथों से और देखिए केक कितने फ्लफी बने हैं। मैं आपको किनारों से दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स आपको देखकर समझ में आ रहे होंगे कि केक कितना अच्छा बना है। सिर्फ मैदे और चीनी से यह केक बनकर तैयार हुए हैं और यह खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। मैं आपको इसे कट करके दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स अगर आपको केक खाने का मन करे तो इस तरह से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फटाफट से यह केक बनकर तैयार हो जाती है और घर के बेसिक सामान से मैं अपने बच्चों के लिए इस तरह का केक बराबर बनाती हूँ। और देखिए केक के अंदर कितने सारे जालियाँ क्रिएट हुए हैं और यह कितना फ्लफी है। मैं आपको दबा कर दिखा रही हूँ जिससे आपको समझ में आए। मैं इसे चारों तरफ से आपको दबा कर दिखाती हूँ जिससे आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आए कि केक कितना फ्लफी बने हैं। मैं यह केक को जब भी अपने घर में बनाती हूँ तो मेरे छोटे-छोटे बच्चे उन्हें यह बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं और वो बहुत ही प्यार से इस केक को खाते हैं। अगर आपके घर में भी छोटे बच्चे हैं तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बच्चे को तो वैसे भी केक बहुत ही ज़्यादा पसंद होते हैं। तो फ्रेंड्स आपको यह सिंपल सा केक की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। I hope आपको यह रेसिपी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए जिससे मेरे सारे वीडियोज के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। मिलती हूँ आपसे बहुत ही जल्द एक और नए रेसिपी में, तब तक के लिए गुड बाय।